कि काफी कुपसूरत वी हुए है कि अब दूब खिल गई है इस कारम से जो पीछे की जो जिस सब परवत सिंदर पर बरफ जमी वी हुए हुए उतना क्लियर नहीं दिख रहा है कि शरी है तो आज आपको मैं ग्यांटोप से नाथुला पास की तरफ अजर बढ़ूंगा देखता हूँ इसे तो यह सिक्किम गवर्मेंट जिए वह बंद करके रखी हुए कोरोना वारस की कारण कि अधरवाज जहां तक संभव होगा मैं आपको महां तक की एक जहलक आपको प्रस्तुत करूंगा अपने इस चैनल पर सामने कंचन नेगा पहार का एक कुछ सुरद्री से है अब वैसे सेल्फिय मोड में आपको दिखने ही रहा लेकिन अगर नहीं जो खिलाला अपने होट कि अधर आपको दिखरा और सामने का अरी अधर आपको पर आपको अधर शाय मिल जा रहा और सामने इतना खुब सुरद्र नजा रहा ने आरे बारे जो सुने पेस होगा गा गरम गरम चाहे और पीछे इतना व्यों ठंडर विजर में दोस्तों को सलाम, दुस्मुनों को सलाम, रोखी रेजनी से मेरा नाम और मैं आपको आपके ही चैनल सिनेजी आप इंडिया में स्वागत करता हूँ, दोस्तों तो अभी मैं जा रहा हूँ संगोलेक जो की काफे इंट्रेस्टिंग और परफ देखने को मिलेगा और अभी मैं जो जैंक टॉक से निकला हूँ, सुबह के लगबग आठ बज रहे हैं अभी और इतने सुबह हम लोग निकले हैं और पीछे का जो व्यूँ आप देख सकते हैं काफी व्यूँ है और अब मैं संगोलेक ले जा रहा हूँ आप लोगो वहां पर तो चलिए चलते हैं काफी रोमांचक और इंट्रेस्टिंग होगा प्लीस लाइक कीजिएगा जोस्तों तो अभी अब लोग नाथुला पास के तरफ बाइड है वैसे वहां का जाने का प्रमिशन तो नहीं मिला है लेखिन नाथुलापास से अभी हम के लागब नियर अबाव थार्टी क्लよねटर अभी होग 60 क्ली मिटर है यहां उखिस रफारा घिंगारहिस्तों नाथॉलापास तेये वहार्फे बावामंदुर्षी यहां 60 क्यियो माजसरे यह पैनल beneath been bus it इस साल जिरोर सिक्कीम गेंघकक अखलपासी बोडर आपे सिक्कीम गेंघकक प्रेयटन पर जरूर आए और भूमें यह काफी संदार एक्पीरियंस रहेगा ये शंगु जी क्यों है ये क्यारक्लियों मिटा और अभी आपलों को शंगुले तक जाएंगे ये पूरे रास्ते पर वर्फ की एक चादर भी छी हुई होती है और अच्छा से बरबारी हो ठंड़ी हो तो अब देख सकते हैं कि अब देख सकते हैं कि है टोटाली बर्फ से अबीच से जो गाड़िया आने जाने के कारण या पर रास्ते गयर हो गया है लेकिन अभी हुई हम लोग बर्फ ही गाड़ी ड्राइब हो रही है तो आफी रुमान चक्री अब जर्वरी फेबरारी में है जी जाकी रहती है यह पाहड़ियां तो फुदा जारा है महां तक की पर्मिशन हम लोग लोग पुद्लक पी रही है दोस्तों तो यह अभी मैं शंगुलिक के पास अभी जाने के लिए निकला हूँ तो यहां पर पहुंचे यहां से लगवल है ग्यारे किलोमेटर के और डिस्टेंस हमें तैक करनी है यह जो है कि यहां पर एक छोटा से सौप के पास रुके हुआ है यहां पर आपको जूते और जैकेट से यह सब भाड़ा पर आपको मिल जाएंगे उसको आप यहां पर अभी बोलना है जूते के और जैकेट से अभी लगवग वही आपको रेंट पर लेना होगा नहीं तो अगर बरब पर आप जूते जो है वो भींग जाते हैं या फिर जैसे किया इसके लिए आपको उतना ज्यादे आप अंदर में नहीं जा पाईएगा तो यहां से और अभी ग्यारे किलमेटर के डिशन से तैय करनी है तो मैं अब चली अब जूते रिंट पर ले लिया हूं और आगे अब मैं आगे किया तरह जिखाता हूंगा अगर आपको वीडियो अच्छा और बनेगा कि आप सिक्किम और गैंक्तों काएं और नतला पास जाने के लिए पर्मिशन तो नहीं मिला है चारो बार बारिस यह बाई गॉडड ग्रेस गुड़ लग हम जे तो हम लोग को जो मैं जिस गुरूप के संगु उस गुरूप को मिल गया है मौका यहां तक लेकिन आज पर्मिशन मिल गया है कल मैं दिखाया था आपको परसो तक बारिस हो रही थी यहां पर जिस कारण से यह पूरे रास्ते बंद थे अब आज कल का मौसम अच्छा था और आज तो दूब भी खिली है तो सोने पर सुहागा जो कहा जाए तो फिलाल चलिए चलते है है तो यहां से नातुला 25 किलो में जाए तो फिलाल जाए आपको यहीं तिकाव जो है आज यह जो आफपास की जो दिरिश्य हैं वह समय दिखाते आपको ले जा रहा हूं दोस्तों तो यह जो है बस यहीं तक की पर्मिशन मिली हुई है हम लोगों को संगुलेक से अफ़लाल आगे की तरप की जाने की दुद्धर के संगुलेक का पर्मिशन नहीं मिला 15 किलोमेटर अभी इधर ही हम लोगों को रोक दिया गया है इसे जादा नहीं जा सकते हैं पीछे सावी गाड़िया लगी वी हैं हम तो इसे ओपर अब जो भी उस रख्षाकारणों से हो या पर जैसे भी हो आगे की पर्मिशन नहीं मिलिया तो मैं आपको नहीं तक का भी दिखा सकता हूं मुझे उम्मीद थे कि इससे भी ज्यादा आगे भी हम लोग बढ़ेंगे लेकिन आगे नहीं बढ़ने दिया जारा मुझे उम्मीद था कि कम से कम तो संगुलिक देखने मिलेगा और यह अभी यह जो है पैसके के इंडिंग में यह उतलनर है तो अब हो सकता है कि मेजुन कि मैं जो है मेजुन जुलाई में आपको आतक नातुला तक जाने का जो है वह पर्मिशन साहितम मिल जाता है तो फिलाल नहीं तक ही है पर मिली हुए तो आप लोग अगर अपरिल मेने के बाद जून जुलाई ये दो मेने अगर आईएगा तो ये फिक सिजन होता है इस सिजन में अगर आते हैं तो बिटर रहेगा इस सिजन में आपको नातुला पास तक अभी जाने के संभवता सिजन मिल जाएगा तो अप्रेल इंडिंग में अप्रेल इंडिंग से लेकर जून जुलाई के महिने में आप कोसी आगर आपको यहां प्याना है तो उस समय ही का टिकेट अभी सही बुक करा होती है क्योंकि उस समय आपको ना रिल्वे के टिकेट मिलेगे और ना होटल कि अब इस तो अब चलिए जितना मिला है का गोलाया की अब इसने तेर की परमिशन सही तो काफी है और यह फिलाल मैं एक जो प्रीज है इस प्रीज के ऊपर हूं और इस वे इस पार तो पार जा रहा हूं और कि मीचे भी पानी भी है तो कि आपी शांदार जूँर है कि अब कर देख सकते हैं मेरे पीछे जो भी हुआ है इस अभी को भी देख सकते हैं ब्रीज पर से आने का भी काला भी अनंद है और जश्ट कर देख सकते हैं पीछे सारी गाड़ियां वहां पर लग दी वहीं कि जाने को पर जाने को रास्ते हैं यह पीछे आप देख सकते हैं मेरे यहां से जो है आपको थे एक रास्ता है यही रास्ते आगे उपर यहां पर दीख रही होगी जो रास्ते नहीं है वहां पर जाने के लिए जो नहीं रास्तों से जा जा सकता है अभी फिलाल वहां पर जाना का फर्मिशन तो नहीं है अभी धूप खिली हुई है तो यह इतना सांदार और इतना अच्छा अनुवब आरा और आप भी अगर देख सकते हैं मैं जो यह वीडियो बना रहे है वह केमरा के मोबाइल केमरा से बना रहे हैं तो काफी क्लियर जो दिख रहा होगा यह धूप जो है धूप के खिली हुई है और इस खारण से काफी क्लियर है और अन्दर मया कि देख और यह आप नीचे देख सकते हैं जो लेक है उसका है और धूप के कारण में पर्षाई भी दिख रही होगी आपको करणिा है प्रेकाँ देख तो है यह आप प्रूप अप्सके घाम करण्खा कbay मैंशने मात्य हुआ है करण को कर दो कर दो हम वा है हुआ है ते यार है आपके तो जूते अंदर इतने तक चैने या पुरा पैर अंदर चला गया या कि मुझे उमीद नहीं थी कि इतनी इतना वैसा कुछ होगा देकिन यह मेरा पैर अंदर तक चला गया है तुफ और यह जो है कि मैं यहां से बैठ रहा हूं और बैठ के जो पैर यह गुटने या पर इस पर हाथ रख रहा हूं तुरंद जो है यह बर्फ भी है पानी में प्रविर्थित हो जा रही है तो फिलाल कि इंज्वाइब कि बर्फ का कुछ एंज्वाइब भी किजिए और लाइक किजिएगा दोस्तों के बीच सेर किजिए सब्क्राइब किजिए और एंज्वाइब दोस्तों तो यह अगर आप इस महिने में तो फिलाल नहीं मार्च है इंडिंग के समय में यह अब यहां कि यह सिती है तो फिलाल उमीद कर सकते हैं जून जुलाई में तो ऐसे बरफारी तो नहीं होगी यहां पर ऐसी आलत है तो आगे भी आप अगर आना चाहते हैं तो आज आजी के डिट में ही टिकेट कटा लीजिए और आईए इंजायफूल है काफी मज़दार सांदार ट्रीप रहेगा और आप यहां पे जो यहां की जो गवर्मेंट है आपको परमिशन दे दे अगर बाबा बोडर और यह जो है आपको बाबा मंदिर तक जाने का बाबा मंद और नाथुला पास तक जाने के जिए अगर परमिशन मिल जाती है तो वह आपको ज्यादा आनंद आएक होगा वह आप जो देख रहे हैं उपर से जो यह रोड के तुरू जा रही है गालिया सिर्फ मिलेटरी की जो बॉर्डर के इंडियन इंडो टिबेटियन बॉर्डर फ नाथुला पास और बाबा मंदी तक जाने के लिए वो रास्ते हैं और यह आपको इधर के मैं अगर दिखाओं तो इधर वो जो रास्ते आप गाडियां देख रही है उसी उन्हीं रास्तर से होते भी हम लोग आया हैं और यह तो फिलाल मैं तो यही कहूंगा आपको कि आप अगर आते हैं तो माई जून जुलाई बस यह तिन महिने अगर आईएगा तो आपको नाथुला तक का पर्मिट मिल जाएगा और वो भी अगर आपका गुड़ लख होता हूँ तो फिलाल अगर आप आने के लिए सोच रहा है तो अभी सहीज टिकेट बुक कर लिजिये और आप आ सकते हैं जूँला आपका शपका आपका लिए हैं